नमस्कार, आज मैं आप लोगों के समक्ष एक गंभीर मुद्दे पर बात करने आया हूं। वो है विद्यार्थियों में बढ़ती हुई प्रवृत्ति आत्महत्या करने की। अलग-अलग चैनल्स ने, अलग-अलग पत्रकारों ने इसको कवर भी किया है। किसी ने सारा का सारा दोष या तो प्रशासन पर मढ़ दिया है या अभिभावकों के ऊपर सारा दोष लगा दिया है कि आपने इतनी दूर अपने बच्चों को पढ़ने क्यों भेजा, या फिर कोचिंग के ऊपर इस पे सारा सारा दोषारोपण कर दिया गया है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मूल विषय पर कोई भी नहीं पहुंचा या उस ओर दृष्टि सब लोगों की गई नहीं। यही वजह है कि मैं इस मुद्दे पर आपसे बात करने के लिए यहां पर आया हूं। तो चलिए चर्चा को ठीक से सुनेंगे। चर्चा थोड़ी लंबी जाने वाली है, लेकिन मैं यहां पर सिर्फ चर्चा ही नहीं करूंगा, अपितु आपको सॉल्यूशंस भी बताऊंगा कि इस चीज से बचने के क्या उपाय हैं, हमें क्या करना चाहिए, कहां पर हमसे गलती हो रही है। चलिए एक काम करते हैं, गूगल पर सबसे पहले टाइप करते हैं कि सबसे सुखी देश कौन है, हैप्पीएस्ट कंट्री कौन सी है। तो 2022 के आंकड़ों के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो सबसे हैप्पीएस्ट कंट्री मिलेगी आपको फिनलैंड। कई बार फिनलैंड का जिक्र भी होता है। आप अगर वर्ल्ड के मैप में देखेंगे तो टॉप पे आपको नॉर्वे, डेनमार्क, फिनलैंड, ये सब कंट्रीज आपको दिख जाएंगी यूरोप के ऊपर। वहां पर आप इसे देखेंगे तो यहां पर सबसे सुखी देश फिनलैंड है। तो अगर सबसे सुखी देश फिनलैंड है तो फिर यहां तो आत्महत्या होनी नहीं चाहिए, लेकिन आत्महत्या यहां पर हो रही है। 2022 का ये आंकड़ा देखिए, 747 लोगों ने यहां पर आत्महत्या की है। अगर आप भारत के बारे में देखेंगे, आपका तुरंत मन में आएगा सर भारत में कितने लोग करते हैं, तो चलिए भारत का डेटा देख लीजिए। लगभग लगभग एक लाख चौंसठ हजार लोग प्रतिवर्ष भारत में आत्महत्या करते हैं। देखिए आंकड़ों की यही जादूगरी है जो पत्रकार लोग करते हैं। एक ही आंकड़े को अलग-अलग तरीके से पेश किया जा सकता है, अपने समर्थन में भी और विरोध में भी। मैं यहां पर किसी का समर्थन या विरोध करने के लिए यहां पर नहीं हूं। मुझे आपको मूल विषय पर लेकर के आना है। जब तक कारण नहीं जानेंगे तब तक सोल्यूशन नहीं निकलेगा। पहले कारण जानते हैं। तो जब ये इतना सुखी देश है तो फिर यहां आत्महत्या नहीं होनी चाहिए। हालांकि भारत के मुकाबले सात सौ सैंतालीस एक बहुत छोटा आंकड़ा है, भारत का तो एक लाख साठ हजार के आसपास जा रहा है। तो जरा ये भी तो देखिए ना कि फिनलैंड का टोटल पॉपुलेशन कितना है, महज पचपन लाख। ये देखिए पचपन लाख के आसपास जिस देश की आबादी हो वहां पर सात सौ सैंतालीस लोग अगर आत्महत्या कर लें तो ये तो बड़ी खराब बात है। अब आपको लगेगा ये बात सुनने के बाद कि सर आप आत्महत्या जैसे विषय को, गंभीर विषय को आप हल्का करने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं, मैं हल्का करने की कोशिश नहीं कर रहा, मैं आपको मूल विषय पर ले जाने वाला हूं जहां से ये चीज ओरिजिन होती है, कहां पर क्या-क्या गलतियां होती हैं। तो आप लोग कहेंगे कि सर ये सब बातें छोड़िए, फिनलैंड से हमें क्या मतलब, आप तो भारत की बात करिए, आप अपनी बात करिए कि हम अपने बच्चों को इस आत्महत्या से या इस प्रकार के भावना से कैसे बचाएं, कहां पर गलतियां हो रही हैं।
तो तीन यहाँ पर मोटे मोटे जगह हैं जहाँ पर गलतियाँ हो रही हैं। नंबर वन, कोचिंग के स्तर पर। नंबर टू, अभिभावकों के स्तर पर। नंबर थ्री, विद्यार्थियों के स्तर पर। तीनों स्तरों पर मैं आपके साथ बारी बारी चर्चा करूँगा और साथ के साथ वहीं पर उसके सोल्यूशन भी बताता चलूँगा। चूँकि मैं स्वयं एक कोचिंग संचालक हूँ तो सबसे पहले मैं अपने आप को ही, यानी कि कोचिंग को ही कटघरे में खड़ा करता हूँ। देखिए, बात सारी यह है कि बच्चे को मोटिवेटेड रखना और सपना बेचना दोनों में बहुत अंतर है। आप बच्चे को मोटिवेटेड रखें पढ़ाई के समय, बहुत अच्छी बात है, ये कोचिंग का काम भी है। लेकिन आप उसे सपने बेचें, डे वन से पता होता है कोचिंग मालिकों को, ये कोचिंग चलाने वाले संचालकों को या टीचर्स को कि ये बच्चा फला चीज़ के मतलब का बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई लता मंगेशकर जी को देखे कहे कि ये क्रिकेट बहुत अच्छा खेलेंगी। लता मंगेशकर जी गायिका थी, गायिका है, उन्होंने गायिका में बहुत सुंदर मुकाम हासिल किया है। शायद ऐसा मुकाम जिसे अब बरसों लग जाएँगे किसी को उस मकाम को हासिल करने में, और हो सकता है कोई मकाम हासिल भी ना कर पाए। लता मंगेशकर जी अगर क्रिकेट खेलती तो इतनी अच्छी शायद क्रिकेटर ना बन पाती। ये बात टीचर को पता होती है। कुछ अपवाद को छोड़ दें तो कुछ एक्सेप्शंस तो सब जगह रहेंगे। जब भी इस प्रकार के डिस्कशन होंगे, एक्सेप्शन को आपको साइड में रखना पड़ेगा, आपको एक्सेप्शन को साइड में रख करके ही चर्चा करनी पड़ेगी। तो जब कोचिंग को पहले से ही पता होता है, एक बच्चा जो पचपन छप्पन परसेंटेज का आया है, चाहे उसके पचपन प्रतिशत किसी भी वजह से आए हो, आपको मालूम है कि इतनी कम परसेंटेज वाला छात्र एक आईआईटी की कोचिंग करने के मतलब का नहीं है। उसे प्रारंभिक अवस्था में उसको बेसिक्स मजबूत करने चाहिए और उसको आईआईटी लेवल की या आईआईटी की प्रिपरेशन में पहले दिन से नहीं झोंका जाना चाहिए। साठ पैंसठ प्रतिशत वाले बच्चे को अभी एकदम से नीट की तैयारी में नहीं डाला जाना चाहिए, लेकिन फिर भी कोचिंग्स बच्चों को तैयारी कराती हैं, कोचिंग्स के अंदर बच्चे भरती हैं। लेकिन यहाँ पर जिन बच्चों के परसेंटेज कम आए होते हैं वो अभिभावक तुरंत आहत हो जाते हैं, इस बात से हाल आहत हो जाते हैं, सर हमारे बच्चे का परसेंटेज कम है तो क्या बच्चा कोचिंग नहीं कर सकता या उसे नहीं करना चाहिए। फिर मूल विषय से भटक जाएँगे, फिर वहीं पहुँच जाएँगे जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, जिससे बचने की चर्चा कर रहे हैं। कोचिंग्स को डे वन से क्लियर होता है। कुछ एक बच्चे एवरेज होते हैं जो पॉलिश करते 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 मेहनत करते करते एक असाधारण रिजल्ट प्रोड्यूस करने लगते हैं। लेकिन ध्यान रहे, मैंने अब तक के अपने जीवन में कभी नहीं देखा कि पचपन छप्पन प्रतिशत लाया हुआ टेंथ क्लास का स्टूडेंट आईआईटी क्लियर करता हुआ दिखाई दे। एक आधे अपवाद को छोड़ दे तो, क्योंकि उसके पचपन छप्पन प्रतिशत जो अंक आए होते हैं, ठीक है, एक दो बच्चा ऐसा हो सकता है जो बीमारी वाला हो, जिसका हिस्ट्री पीछे वो बहुत अच्छा था लेकिन बीमारी की वजह से वहाँ तक नहीं पहुँच पाया, लेकिन मोस्टली बच्चों के बेसिक्स बहुत ज़्यादा खराब होने की वजह से ही उनके ऐसे परसेंटेज आते हैं।
अब अगर उनके ऐसे परसेंटेज आते हैं तो वो ये वाला विषय पढ़ने के लिए परमात्मा ने उनको नहीं बनाया है, परमात्मा ने उनको किसी दूसरे अच्छे विषय पढ़ने के लिए बनाया है। लेकिन हम कोचिंग को चलाने के चक्कर में कि कोचिंग में स्ट्रेंथ कम न रह जाए, कोचिंग चलती रहे, फलती फूलती रहे, उसके लिए हर प्रकार के बच्चे को अलाउ कर देते हैं हर प्रकार की चीज़ के लिए। होना तो ये चाहिए कि कोचिंग को पता होना चाहिए कि ये बच्चा नहीं पढ़ रहा है या नहीं पढ़ पा रहा है, तो सबसे पहले तो उसकी फीस रिफंड करके अभिभावकों को बिठा करके और उनके साथ चर्चा कर लेनी चाहिए कि इस बच्चे को ये चीज़ सूट नहीं कर रही है, आप इसकी किसी दूसरी चीज़ के बारे में सोचिए और उसकी अन्य डायमेंशंस जिस डायमेंशन पे अच्छा कर सकता है। हो सकता है वो बच्चा कंप्यूटर्स में बहुत अच्छा हो। बहुत सारे हमारे विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने बीटेक नहीं किया है, उन्होंने सिर्फ ग्रेजुएशन किया है कंप्यूटर साइंस से बीएससी के, लेकिन आज वो अच्छे सफल हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। दो तीन उदाहरण तो भी हाल ही के हमारे पास ऐसे हैं कि बच्चे अच्छा काम कर रहे हैं, सिर्फ बीएससी किया है, नहीं किया उन्होंने बीटेक। लेकिन यहाँ पर कोचिंग संचालक अगर इस बात को या कोचिंग संस्थान अगर इस बात का ध्यान नहीं रखेंगे, ऐसे ही बच्चों को भरते चले जाएंगे, उनको सपने बेचेंगे, तो ये सोल्यूशन नहीं निकलेगा। अंततोगत्वा वही होने वाला है कि बच्चा जब वहाँ पर सफल नहीं होएगा तो उसके अंदर कहीं ना कहीं अवसाद की स्थिति पैदा होगी और हल्का हल्का सा भी अगर अंदर से मानसिक रूप से कमजोर हुआ तो वो आत्महत्या की तरफ जाएगा ही जाएगा। तो ये तो थी कोचिंग की गलती जिसे कोचिंग को सुधारना चाहिए। अब आते हैं दूसरी गलती पर, जो होती है अभिभावक के स्तर पर। अब अभिभावक यानी कि आप के स्तर पर क्या गलतियां होती है उन्हें जानते हैं। ध्यान रहे, जो चर्चा मैं भी कर रहा हूं, बार-बार आपसे कह रहा हूं कि आप एक्सेप्शंस यानी कि अपवादों को दूर रखें। एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर, अपवाद तो सब जगह आपको मिलेंगे। ज्यादातर क्या हो रहा है उस विषय में बात करेंगे। दो प्रकार के अभिभावक हैं, एक तो आर्थिक रूप से सक्षम, जिनके पास खूब संपत्ति है, खूब धन है, जिन्हें कोई समस्या नहीं है, अगर उनका बच्चा नहीं भी पढ़ता है, थोड़ा कम भी पढ़ता है, उन्होंने खुद की अपनी व्यवस्थाएं खूब अच्छी जमा रखी हैं, अपने खुद के बिजनेसेस हैं, नहीं चलेगा तो यहाँ बैठ जाएगा, उनके पास इस प्रकार की व्यवस्थाएं। पढ़ रहे हो तो पढ़ो, वरना बेटा कल से दुकान पे आ जाना। एक इस प्रकार की। एक वो है जो जैसे तैसे अपने बच्चों की पढ़ाई पूरी कर पा रहे हैं, उनके पास अतिरिक्त धन नहीं है। कहीं कहीं पर तो उनकी स्थिति ऐसी भी है कि उनको या तो लोन लेना पड़ जाएगा बच्चे की हायर एजुकेशन कराने के लिए, या फिर अगर वो अच्छी जगह पर सेलेक्ट नहीं हुआ तो वो प्राइवेट कॉलेजेस की फीस भरने में सक्षम नहीं है। दोनों ही अभिभावकों की मानसिकता में बहुत अंतर होता है। जो पहले वाले अभिभावक हैं यानी कि संपन्न, अमूमन वो फ्रेंडली रहते हैं बच्चों के साथ, उनको रिलैक्स रखते हैं, उनको फ्रेंडली एनवायरनमेंट घर में बना करके रखते हैं, अतिरिक्त दबाव उनके ऊपर नहीं बनाते, करता है करता है, नहीं करता है तो फिर वो रिलैक्स रहते हैं, ज़्यादा उसको परेशान नहीं करते बच्चे को। लेकिन जो दूसरे अभिभावक हैं जो बामुश्किल ही चीज़ों को कर पा रहे हैं, उनके ऊपर, उनकी वजह से बच्चों के ऊपर थोड़ा सा वो दबाव बना के रखते हैं। कई बार वो दबाव बहुत ज़्यादा हो जाता है, अब एक बात देखिए, कई बार हम कोचिंग में देखते हैं कि बच्चे इतने महँगे जूते, इतनी महँगी जीन्स, इतनी महँगी टी शर्ट पहन करके आते हैं और उनके कुछ एक जो सामान्य परिवार से हैं जो मैंने अभी आपको बताया, उनके पास दो या ज़्यादा ज़्यादा तीन जोड़ी कपड़ा होता है। बल्कि हम उनको, उन बच्चों को उनके उस टी शर्ट से, उसकी उस शर्ट से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि भाई ये येलो रंग की शर्ट ये वाला लड़का पहन करके आता है, ये ग्रीन रंग की टी शर्ट ये बच्ची पहन करके आती है, क्योंकि उनके पास होते ही दो ही वस्त्र हैं बाहर के लिए। उनके बीच में एक ऐसा छात्र भी बैठा हुआ है जिसके पिताजी के पास बहुत धन है, उसकी हर हफ़्ते नई ड्रेस आ रही है, उसकी जेब में एक लाख से नीचे का फोन नहीं पड़ा हुआ है, उसके पास शूज इतने महँगे महँगे हैं। मतलब आप बच्चे को देखें तो बच्चा कोचिंग में जब आ रहा है तो उस पूरे बच्चे के अगर जो उसके ऊपर बच्चे ने सामान धारण कर रखा है उस पैसे को अगर आप जोड़ें तो किसी किसी बच्चे पे तो डेढ़ लाख पौने दो लाख का सामान लगेगा आपको पूरा, उसकी जीन्स, टी शर्ट, शूज, इन सब की अगर आप कैलकुलेशन कर लें तो। क्या वाकई में अभिभावकों के स्तर पर मैं यहाँ पर प्रश्न खड़ा कर रहा हूँ कि ठीक है आपके पास धन है, तो क्या वाकई में इतनी महँगी चीजें धारण करा करके उसे कोचिंग में भेजना सही है? क्या इतना ज्यादा भौतिकतावादी स्वयं आपने उसे बना दिया है? अभी आप सक्षम हैं, आपके पास धन है, आपने अपने बच्चे को दे दिया है, परमात्मा ना करे कभी ऐसी व्यवस्था बन जाए कि वो बच्चा वो सब चीजें स्वयं से अचीव करने की स्थिति में ना आ पाए, तो उसकी फाउंडेशन ही इतनी महँगी रख दी गई है। एक शब्द होता है बेसिक अमेनिटीज, यानी कि मूलभूत सुविधाएँ, मूलभूत इतनी तो मिलनी ही चाहिए। जैसे मूलभूत सुविधाओं में एक घर होना चाहिए रहने के लिए, पंखा होना चाहिए, लाइट होनी चाहिए, पढ़ने के लिए एक टेबल होनी चाहिए विद्यार्थी के पास, तीन टाइम का भोजन, ठीक ठाक भोजन जिसमें कभी-कभी अच्छा भोजन भी बन जाता हो, ये व्यवस्थाएँ हों तो उसे बेसिक एमिनिटीज मानेंगे। ठीक है, काम करने के लिए कंप्यूटर उसके पास हो, बहुत महँगा ना हो लेकिन हो, नेट की व्यवस्था हो जिसमें वो अपनी चीज़ों को देख सके। इसे अगर बेसिक एमिनिटीज मान लें, आपने उसकी बेसिक एमिनिटीज का स्तर यहाँ से उठा करके यहाँ पहुंचा दिया है। मतलब अगर कभी जीवन में ऐसी स्थिति अगर उसके आएगी कि वो उस बेसिक एमिनिटीज जिसमें वो बचपन से जिया है उसको अचीव करने की स्थिति में ना हो, तो अवसाद की स्थिति में आएगा कि नहीं आएगा? वो उस तरफ फ्रस्ट्रेशन, फ्रस्ट्रेशन आने के बाद, फ्रस्ट्रेटेड होने के बाद आत्महत्या की तरफ जाएगा कि नहीं जाएगा? और आप बॉलीवुड सितारों को देखिए ना, इनके पास धन की कमी है क्या? लेकिन हर साल इन टीवी कलाकारों को आप देखते होंगे ये आत्महत्या करते हैं, खूब धन है इनके पास, उसके बाद भी करते हैं।
तो विद्यार्थी के बारे में कहा गया है कि विद्यार्थियों को अभाव में ही रखना चाहिए। आप इन्हें एटलीस्ट जिनके पास खूब संपत्ति है उनको तो चाहिए कि कम से कम आठ दस चीजें तो उसके पास ऐसी रखें, उसके आठ दस वस्त्र तो ऐसे हों जो ब्रांडेड ना हो, जो महँगे ना हो। उसे कम से कम पाँच सौ रुपए वाली टी शर्ट पहनने की आदत तो डलवाइए, भले ही वो उसे घर पर पहने, पर उसकी हैबिट में तो रखिए कि बेटा अगर कभी खराब परिस्थिति आए तो इसके लिए भी तैयार रहो कि तुम पाँच सौ रुपए की टी शर्ट पहन करके भी मार्केट जा सकते हो, तुम ये आठ हजार रुपए का फोन रख करके भी मार्केट जा सकते हो। लेकिन जब हम इसकी तैयारियाँ नहीं करते हैं, हमने उसे पहले से ही इतना धन दे रखा है, तो जीवन के जिस भी क्षण उसके पास ऐसी परिस्थिति पैदा होगी वो यहाँ से गर्त की तरफ तो जाएगा जाएगा। पढ़ाई तो छोड़ दीजिए, पढ़ाई उसने करा नहीं करा ठीक है, उसको पता है मेरे पास व्यवस्थाएँ हैं, लेकिन क्या ये ठीक है? विद्यार्थियों को हमेशा अभाव में ही पाला जाना चाहिए, उन्हें सिर्फ उतनी ही वस्तुएँ दी जानी चाहिए जितनी उसके लिए परम आवश्यक है। फालतू की चीज़ों से उसे दूर रखना चाहिए, महँगी चीज़ों से बिल्कुल दूर रखना चाहिए और भौतिकतावादी चीज़ों में तो उसको बिल्कुल नहीं डालना चाहिए, क्योंकि उसकी आयु है उस तरफ जाने की, वो स्वयं से जाना चाहता है। अब जो माँ बाप थोड़े से असमर्थ हैं, वो व्यवस्थाएँ नहीं कर पा रहे हैं, उनके जब ये स्टूडेंट्स इन स्टूडेंट्स के साथ बैठते हैं कोचिंगों में, वो देखते हैं, इनके रहन सहन को देखते हैं, इनके ढंग को देखते हैं, इनकी इनकी अमीरियत को देखते हैं, तो कहीं ना कहीं उनके मन में अवसाद यानी कि फ्रस्ट्रेशन आती है इस चीज़ की भी। उसकी इच्छा ज़ाहिर, उसके अंदर ये इच्छा उत्पन्न होती है कि यार मैं भी कुछ करूँ और ये सब भौतिक वस्तुएँ हासिल करूँ। एक तो हमने अभिभावक के तौर पर बच्चों को सफलता के मानक बड़े गलत बना दिए हैं। हमने सफलता के मानक बना दिए कि बहुत एक विषय और है, जब ये बच्चे बड़े होने लगते हैं, किशोरावस्था में होते हैं, तो इनके साथ एक और दिक्कत आती है, वो है इनके अंदर चेंज होते हुए हार्मोन्स। अपोजिट जेंडर के प्रति बढ़ता इनका आकर्षण, लड़के का लड़की के प्रति और लड़की का लड़के के प्रति, ये रहता ही है। अब इसमें और अगर चर्चा करें तो कई बार हमारे समाज में इस प्रकार की चर्चाएँ भी होती हैं कि क्या बच्चों को सेक्स एजुकेशन दी जानी चाहिए, क्या स्कूल्स में दी जानी चाहिए। मैं तो उसके घोर विरोध में हूँ। कारण यह है कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए एजुकेट नहीं किया जाता। आप एक यही ऐसी चीज़ है जिसकी एजुकेशन की आवश्यकता नहीं। एक्चुअली में आवश्यकता है बच्चे को ब्रह्मचर्य की एजुकेशन देने की, और ये ब्रह्मचर्य की एजुकेशन दी जानी चाहिए सबसे पहले तो अभिभावकों के द्वारा घर पर। जैसे ही बच्चे तेरह चौदह वर्ष के हों, ये एजुकेशन पेरेंट्स के द्वारा बच्चों को दी जानी चाहिए।
पुत्री है तो माँ को उसके बारे में डिस्कशन करना चाहिए, बच्चे के साथ, बच्ची के साथ, और पुत्र है तो पिता को। फिर वही अगर अपवाद है, कहीं पर माँ ही पिता का रोल अदा करती है तो फिर दोनों जगह वही करें। लेकिन तेरह चौदह वर्ष की आयु में आते आते ठीक है आप डायरेक्टली नहीं कर पाते, और सौम्य तरीके से और अच्छी भाषा में बच्चों के समक्ष इन विषयों को रखें और उनको इस प्रकार की चीज़ों में पढ़ने से पूर्व ही बचा लें। यहीं पर हम लोग गलती करते हैं, इस विषय को हम शेल्टर करके रखते हैं, दबा के रखते हैं, छुपा के रखते हैं, इस विषय में बच्चों से चर्चा नहीं करते। समय आने पर थोड़ा-थोड़ा, हल्का-हल्का ही सही, बहुत ज़्यादा नहीं, अपने घर के परिस्थिति को देखते हुए बच्चे के साथ इस विषय में ज़रूर डिस्कशन होना चाहिए। तो अभिभावक के तौर पर जो मैंने दो तीन बातें आपसे कही, पहली बात कि आप उन्हें अभाव में रखना शुरू करें, उनको बहुत ज़्यादा सुविधाएं न दें, भले ही आपके पास हों। कभी-कभी कोचिंग साइकिल से भी भेजें। दूसरा मैंने आपको बताया कि इनके साथ आध्यात्मिक शिक्षा, आध्यात्मिक चिंतन इनके साथ जरूर होना चाहिए। आध्यात्मिक चिंतन इनसे करवाएं, इनके साथ आध्यात्मिक बातें करें जब ये किशोरावस्था में आते हैं। और तीसरी चीज़, ब्रह्मचर्य की शिक्षा आपको उनको देनी ही पड़ेगी। ये एक बहुत बड़ा विषय है, इस विषय में अलग से बैठ करके एक डेढ़ घंटा और बात की जा सकती है। पर ये तीन विषय हैं जो मैं चाहता हूं कि अभिभावक अपने साथ रखें। अब विद्यार्थियों की गलती पर आते हैं। विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए उस विषय पर आते हैं। विद्यार्थी सबसे पहले तो उस वक्त ध्यान दें, जितने भी जिस भी क्षेत्र के विद्यार्थी हैं, कृपया अपने फ़ोन से दूरी बनाएं। आप आप अपने फ़ोन में दिन भर मग्न रहते हैं। आपका कहना जी हम तो पढ़ते हैं, तो ठीक है आपने पढ़ लिया, उसका मनन कौन करेगा, उसका चिंतन कौन करेगा। अगर आपने दो घंटे की तीन घंटे की क्लास अटेंड कर भी ली तो फ़ोन बंद कर दीजिए ना। आप कम से कम तीन घंटे क्लास अटेंड की है तो कम से कम पाँच घंटे स्टडीज़ तो कर लीजिए। उस स्टडीज़ के लिए भी आपको फ़ोन चाहिए। और आप लोगों के मूल अवसाद का कारण यही है। फिर आपकी आयु उतनी कम होती है कि आप उसके अंदर खराब खराब चीज़ें देखने लगते हैं, एकदम खराब चीज़ें। क्योंकि शरीर के अंदर हार्मोनिकल चेंजेस आते हैं, वो उस तरफ आपकी आसक्ति बढ़ाते हैं। आप पढ़ाई की चीज़ तो इतनी देखते हैं, लेकिन जो अन्य खराब चीज़ें हैं वो आप इतनी देखते हैं। अगर आपने इसके प्रति अपनी आसक्ति कम नहीं की तो अवसाद की स्थिति पैदा होगी ही होगी। दूसरा, करेक्ट टाइम पर करेक्ट चीज न करना। जब आपका टाइम काम करने का है, कॉन्सेप्ट डेवलप करने का है, तब आपने किया नहीं। नाइन्थ और टेंथ क्लास में कॉन्सेप्ट साइंस के अच्छे हो जाने चाहिए। अगर आप जाना चाह रहे हैं आगे, उस फील्ड की तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, आप, आप नीट करना चाह रहे हैं, आप जेई करना चाह रहे हैं, तो पहले कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट तो ठीक करोगे ना। बेसिक कॉन्सेप्ट्स का मतलब कम से कम बेसिक मैथमेटिक्स तो आती होगी।
ये बात किसी को आहत कर सकती है, लेकिन ये है सत्य। हमारे देश में ज़्यादातर बच्चे जो मेडिकल की तैयारी में जाते हैं या बायोलॉजी ऑप्ट करते हैं, ये वो लोग होते हैं जिनको साइंस अच्छी तो लगती है, लेकिन उनकी मैथमेटिक्स ख़राब है। बहुत कम स्टूडेंट्स ऐसे मिलेंगे जिनकी मैथमेटिक्स अच्छी होती है, उसके बावजूद भी उन्होंने बायोलॉजी ली। ज़्यादातर वही बच्चे जिनको साइंस पढ़ने में तो ठीक लगती है, लेकिन उनसे मैथ्स नहीं होती, उन्होंने तब बायोलॉजी ग्रहण की है। अब आप स्वयं से मान के चल रहे हैं कि आपका मैथमेटिक्स खराब है, तो आप फिजिक्स के कॉन्सेप्ट्स कैसे सीखेंगे? आप कैसे मैथमेटिक्स की चीज़ों को बिना अप्लाई करे साइंस पढ़ेंगे? वो तो बिना उसके तो पढ़ी नहीं जा सकती। फिर जब पढ़ने बैठ रहे हैं तब पढ़ नहीं रहे हैं, तब आप अपने समय को खराब कर रहे हैं। आपको उस वक्त कई मोर्चों पर लड़ाई आपकी चल रही होती है। एक मोर्चा तो किस किसी किसी बच्चे का मोर्चा तो प्रेम की तरफ निकल आता है, उसे प्रेम हो जाता है इस आयु में। दूसरा मोर्चे में उसको वहां पर उसके बाद बैठ करके वीडियो गेम खेलना है। तीसरे मोर्चे में उसको बैठ के उसको फ़ोन चलाना है। चौथे मोर्चे में उसे यूट्यूब करना है और उस मोर्चे में कहीं सबसे पीछे रह जाती है पढ़ाई। तो बात सारी यहाँ पर यह है कि अब आपको चाहिए कि आप पढ़ाई ठीक तरीके से करें, अपने समय का सदुपयोग करें, फ़ोन में कम लगें। हालांकि फ़ोन वाली बात आपके अभिभावक आपको लगातार बोलते हैं, लेकिन आप उस आसक्ति से बाहर ही नहीं आ रहे हैं। यकीन मानिए, अगर आपने इस महत्वपूर्ण समय को ठीक से यूज़ नहीं किया, फ़ोन की आसक्ति नहीं छोड़ी, अगर आप खराब चीज़ों को देखना नहीं छोड़ा, तो ये मार्ग वहीं जा रहा उसी तरफ। अभी नहीं होगा, बाद में होगा। एक बार इस फिनलैंड के डेटा को देख लीजिए। फिनलैंड जो कि वर्ल्ड का सबसे सुखी देश है, यहाँ पर यूथ में 30 साल तक के बच्चों की उम्र जो होती है उसमें डेथ होने का रेट, सुसाइड करने का रेट वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा है, जबकि वर्ल्ड का सबसे सुखी देश है। मैंने फिनलैंड से ही बात शुरू की थी, फिनलैंड पे ही अपनी बात को विराम देता हूँ। इसलिए आपको चाहिए कि आप इन सब चीज़ों पर आध्यात्म से जुड़ें, अच्छी चीज़ों की संगति करें, अच्छा चिंतन करें, फ़ोन से उतना ही काम लें जितना आवश्यक है। आपने इसे एक सामान्य खेल का उपकरण बना के रख दिया है, जिसकी वजह से आपको लगातार लॉस हो रहा है। धीरे धीरे करके आप अवसाद की स्थिति में स्वयं पहुंच जाएंगे और फिर अंततोगत्वा रास्ता फिर सुसाइड की तरफ ही जाता है। मुझे उम्मीद है कि मेरी इन बातों से शायद आपको कुछ आराम मिला होगा, कुछ बातें पता चली होंगी। हो सकता है आप में से कुछ लोग असहमत भी हों, पर सच्चाई तो यही है। नमस्कार।